हेलो बच्चों, आज हम करेंगे क्लास सिक्स की हिंदी का पाठ नंबर चौदह। पाठ का नाम है कुमारी कालीबाई। तो बच्चों, पहले हम इसके प्रश्न उत्तर करेंगे, उसके बाद हम इसकी एक्सरसाइज को पूरा करेंगे। अगर आपने इसके पाठ की वीडियो नहीं देखी तो आप जाकर चैनल पे देख सकते हो। पहले है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखें। तो क्वेश्चन है पहला, कुमारी कालीबाई का स्मारक। तो स्मारक क्या होता है? किसी का स्टैचू, ठीक है ना, बुत, जैसे महात्मा गांधी के बना हुआ है, शहीद भगत सिंह का बना हुआ है, है ना, आपने देखे होंगे बड़े बड़े शहरों में, तो उनको बोलते हैं स्मारक। कह रहे हैं कि कुमारी कालीबाई का जो स्मारक है राजस्थान के किस गांव में बना है? तो बच्चों कहाँ पे बना है? इसका आंसर आएगा कुमारी कालीबाई का स्मारक राजस्थान के रास्तापौल गांव में बना है। कहाँ पे बना है? रास्तापौल गांव में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुमारी कालीबाई जब देश के लिए शहीद हुई तो उसकी उम्र कितनी थी? तो बच्चों कितनी थी उसकी उम्र? सिर्फ तेरह साल। तो इसको हम लिखेंगे कुमारी कालीबाई जब देश के लिए शहीद हुई तो उसकी उम्र तेरह वर्ष थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रास्तापाल गांव के कौन से दो अध्यापक क्रांतिकारी गतिविधियां चलाते थे? तो बच्चों कौन से थे वो अध्यापक? पहला है रास्तापाल सॉरी पहला है नाना बाई खाट ते दूसरा सेंगाबाई। ठीक है, हम इसको लिखेंगे रास्तापाल गांव के नाना बाई खाट और सेंगाबाई क्रांतिकारी गतिविधियां चलाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस घटना में शहीद हुए अध्यापक का क्या नाम है? तो कौन सा अध्यापक था जो शहीद हो गया था? उसका नाम आएगा नानाबाई खाट। हम इसको लिखेंगे इस घटना में शहीद हुए अध्यापक का नाम नानाबाई खाट है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर तीन चार वाक्यों में लिखें। पहला क्वेश्चन आएगा, भोगीलाल पांडे और स्कूल के दो अध्यापक अंग्रेज सरकार के खिलाफ क्या काम करते थे? तो बच्चों क्या कर करते थे? वो क्रांतिकारी गतिविधियां चलाते थे ना, तो हम इसको लिखेंगे भोगीलाल पांडे और स्कूल के दो अध्यापक अंग्रेज सरकार के खिलाफ क्रांतिकारी गतिविधियां करते थे। वह क्रांतिकारियों को पर्चा बंटवाते और सूचनाएं भिजवाते थे। ठीक है, क्या करते थे वो? क्रांतिकारी गतिविधियां करते थे और क्रांतिकारियों को पर्चे बांटते थे और सूचनाएं भेजते थे।
नेक्स्ट आएगा, कुमारी कालीबाई ने अध्यापक सेंगाबाई को अंग्रेज से कैसे बचाया? तो इसका आंसर लिखेंगे, अध्यापक सेंगाबाई को अंग्रेजों ने जीप के पीछे रस्सियों से बांध दिया था, तो कुमारी कालीबाई ने अध्यापक सेंगाबाई की रस्सियों को कचिया से काट दिया। ठीक है, तो कैसे किया था? जो अध्यापक को रस्सियां बांधी हुई थी, कुमारी कालीबाई ने उसको कचिया से काट दिया था। नेक्स्ट आएगा, कुमारी कालीबाई देश के लिए कैसे शहीद हुई? इसका आंसर आएगा, कुमारी कालीबाई अध्यापक को बचाते हुए सैनिकों की गोलियों की बौछार से शहीद हो गई। तो कैसे हुई थी? वो अध्यापक को बचाते हुए सैनिकों की गोलियों से शहीद हो गई थी। अब हम करेंगे इसकी एक्सरसाइज। नीचे दिए गए मुहावरों के अर्थ दिए गए हैं, उनके वाक्य बनाएं। तो बच्चों, हमें मुहावरे दिए हैं, उनके अर्थ भी दिए हैं, हमें सिर्फ वाक्य ही बनाने हैं। पहला मुहावरा है प्राणों की बलि देना मीन्स जान देना। ठीक है, प्राणों की बलि देना मीन्स जान देना। इसका क्या बनेगा? वीर सैनिक ने देश की रक्षा के लिए अपने प्राणों की बलि दे दी। नेक्स्ट है आग लगना। आग लगना मीन्स प्रेम होना। इसका बनेगा कुमारी कालीबाई के दिल में देश प्रति आग लगी थी, मीन्स कि देश के प्रति प्रेम था। नेक्स्ट आ जाएगा ढेर करना। ढेर करना मीन्स मार गिराना। इसका बनेगा सैनिक ने दुश्मन को ढेर कर दिया। ठीक है, नेक्स्ट आएगा रफू चक्कर होना मीन्स भाग जाना, जहाँ गायब हो जाना, जहाँ खिसक जाना। इसका बनेगा घर वालों के जाग घर वालों के जाग जाने पर चोर वहाँ से रफू चक्कर हो गए, मीन्स कि वो भाग गए। नेक्स्ट है जीवन लीला समाप्त होना मीन्स मर जाना। इसका बनेगा कालीबाई की जीवन लीला खत्म हो गई। ठीक है, क्योंकि वो मर गई थी ना, शहीद हो गई थी, तो हम लिख देंगे कालीबाई की जीवन लीला खत्म हो गई। नेक्स्ट है निशावर होना। निशावर होना मीन्स किसी के लिए जान देना, उसको कहते हैं निशावर होना। इसका बनेगा राम ने देश पर अपने प्राण निशावर कर दिए। प्राण मीन्स अपनी जो जान थी वो निशावर कर दी। नेक्स्ट कहानी ख़त्म होना मीन्स मृत्यु हो जाना। ठीक है, मीन्स डेथ हो जाना या मृत्यु हो जाना। इसका हम लिखेंगे कल राम के दादाजी की कहानी ख़त्म हो गई।
नेक्स्ट है एक ना एक दिन, मीन्स कभी ना कभी, ठीक है, इसका बनेगा एक ना एक दिन राम समझ जाएगा। अब आएगा निम्नलिखित गद्यांश में संज्ञा शब्दों पर गोला लगाएं तथा सर्वनाम शब्दों को रेखांकित करें। तो बच्चों हमें क्या करना है, जो हमें पैरा दिया हुआ है, हमें जो संज्ञा शब्द है उनके ऊपर गोला लगाना है और जो सर्वनाम शब्द हैं उनको अंडरलाइन करना है, ठीक है। तो बच्चों संज्ञा शब्द कौन से होते हैं, कौन से हैं? किसी व्यक्ति का नाम है ना, किसी जगह का नाम, किसी स्थान का नाम, वो सारे शब्द मीन्स की संज्ञा होते हैं। तो सर्वनाम क्या होते हैं? जो शब्द संज्ञा के स्थान पर यूज़ किए जाते हैं, जिनकी वरतों संज्ञा के स्थान पर की जाती है, जैसे उससे, उसने, उन्हें, वे, जो होते हैं सर्वनाम, ठीक है। अब हम संज्ञा शब्द छांटेंगे, जैसे कालीबाई। कालीबाई क्या है? संज्ञा, ठीक है। आदिवासी ये भी नाम है ना, ये कौन, ये भी है एक संज्ञा, ठीक है। अंग्रेज ये भी संज्ञा है, ठीक है। बिगुल, बिगुल भी संज्ञा है, क्योंकि बिगुल बजाने वाला होता है, जो मुँह में डाल के, मुंह में डाल के बजाते हैं ना मंदिरों में, उसको बोलते हैं बिगुल, तो वो भी किसी का नाम है तो संज्ञा है। जीप भी संज्ञा है, आदिवासी भी संज्ञा है, और नेक्स्ट नीचे फिर जीप दी हुई है, इसको भी हम गोला लगाएंगे। अब सर्वनाम के हैं कौन से हैं जो संज्ञा के स्थान पर यूज़ किए गए हैं, वो है अपना, उन, ठीक है, वे, उनकी, उनका, ये सभी शब्द जो हैं ये संज्ञा के स्थान पर यूज़ किए गए हैं, ठीक है ना। तो नेक्स्ट है निम्नलिखित शब्दों के लिंग बदलकर बदलकर लिखें, जैसे शिक्षक, तो इसका बन जाएगा शिक्षिका। नेक्स्ट है बालिका, तो बालिका का लिंग क्या बदलेगा? बालक। नेक्स्ट लड़की, लड़की का बन जाएगा लड़का, तो कुमारी का कुमार। अध्यापक का बन जाएगा अध्यापिका। युवती का युवक, युवत नहीं आएगा, युवक आएगा, ठीक है, का आएगा पीछे। नेक्स्ट है नीचे दिए गए शब्दों शब्द जोड़ों के अर्थ दिए गए हैं, शब्द के अर्थ को समझते हुए वाक्य बनाएं, ठीक है। जैसे उन्होंने दिया है पता, एक पता होता है किसी का, वस्तु का, जगह का, जहाँ मीन्स कि किसी का परिचय करवाना हो, जैसे आपके घर का पता, आपके स्कूल का पता, ठीक है ना, किसी सिटी का पता, एक तो वो पता हो गया। इसका वाक्य बनेगा मुझे नए स्कूल का पता है, मीन्स कि नए स्कूल की जगह पता है कि वो कहाँ पे है। तो दूसरा है पत्ता, ठीक है, ये क्या पत्ता क्या है? वृक्ष की टहनी से निकलने वाला वह हरा अंक जिससे छाया रहती है और जो सूखने पर जड़ जाता है, ठीक है। इसका हम बनाएंगे केले के पेड़ के पत्ते बहुत बड़े होते हैं।
नेक्स्ट आ जाएगा जात। जात क्या होती है? एक वंश, कुल, ठीक है ना। जैसे हम बोलते हैं ना तुम्हारी कौन सी जात है, मीन्स कास्ट, जिसको हम इंग्लिश में कास्ट कहा जाते हैं। ओ जैसे इसका बन जाएगा दिलप्रीत सिख जात का है, जैसे राम हिंदू है, है ना, हिंदू जाति का है, वैसे ही ये जात का है कि किसी का वंश, कुल, ठीक है। नेक्स्ट है जाति। तो जाति क्या होता है? एक मीन्स कि मैं गई, जैसे मैं जाती हूँ, है ना, ये है जाना का भूतकाल, ठीक है ना, जो काम हो चुका है, जो कर लिया है ना, उसके स्थान पर हम यूज़ करते हैं जाति। जैसे गीता सभी बातों को भूल जाती है, ठीक है, कि गीता जो है वो सभी बातों को भूल जाती है। नेक्स्ट आ जाएगा पड़ी। पड़ी मीन्स एक तो हो गया रखी हुई, ठीक है, रखी हुई कोई चीज़ कहीं पे रखी हुई, तो इसका क्या बन जाएगा? बर्फ़ी प्लेट में पड़ी हुई है, ठीक है। तो एक होता है पढ़ी, वो कौन सी होती है? पढ़ा लिखा, ठीक है, जिसको पढ़ा लिखा हमने बोला हो ना, बोलते हैं ना वो पढ़ी लिखी है, मीन्स कि वो एजुकेटेड है, तो इसका बनेगा गीता दसवीं तक पढ़ी हुई है। नेक्स्ट आ जाएगा बस। एक बस होता है ख़त्म, ठीक है, हम कई बार बोलते हैं ना, अगर हमें कोई रोटी के लिए पूछे हम बोलते हैं नहीं बस और नहीं, मीन्स ख़त्म, ठीक है, उसका बन जाएगा बस अब मैं और नहीं चल सकती, ठीक है। नेक्स्ट आ जाएगा बस, वो तो आपको पता ही है, आप बसेस में जाते हो, तो इसका बन जाएगा राम बस से चंडीगढ़ जाएगा, तो बस क्या हो गया? एक वाहन, ठीक है। अब नेक्स्ट इसके साथ है प्रयोग। तो बच्चों इसके साथ जो हमारी ये चैप्टर है वो कंप्लीट होता है। आशा करती हूँ आपको समझ आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।